नमस्कार दोस्तों, MukeshSahuClasses चैनल पर आपका स्वागत है। लाल कलर का subscribe बटन दबाइए, उसके बाद बेल आइकन दिखेगा, उसे दबा के रखिए ताकि सभी वीडियो की जानकारी सही समय पर प्राप्त कर सके बिल्कुल फ्री में। CGTET और CTET में पर्यावरण से प्रश्न पूछे जाते हैं, तीस नंबर का तीस प्रश्न, और इसके लिए वीडियो अब आना शुरू हो जाएगा। चैनल को subscribe करके रखिए, लाल कलर लाल कलर का जो बटन है उसको दबाइए, क्लिक कीजिए, टच कीजिए, बिल्कुल फ्री है। उसके बाद बगल में घंटी का चिन्ह दिखेगा, बेल आइकन, उसे दबा के रखिए ताकि वीडियो की जानकारी आपको मिल सके। और इसको लाइक ज़रूर करना, शेयर भी कर देना और कमेंट भी ज़रूर करना। चलिए पर्यावरण के प्रश्न देखते हैं जो CGTET और CTET के एग्जाम में पूछे जाते हैं। देखिए पहला प्रश्न है, एक मार्ग का संबंध है। तो चार ऑप्शन है इसमें, गुणवत्ता से, पैकेजिंग से, संसाधन से, उत्पादन से। तो एक मार्क जो होता है वस्तुओं पे लगा होता है, इसका संबंध है गुणवत्ता से। एक मार्ग होता क्या है? ये एक प्रमाण चिन्ह होता है अंतर्राष्ट्रीय, जो भारत में कृषि खाद्य पदार्थों पर लगाया जाता है। किसमें लगाया जाता है? कृषि खाद्य पदार्थों पर। यह खाद्य पदार्थों की गुणवत्ता के प्रतीक को दर्शाता है। इसकी स्थापना कब की गई थी? उन्नीस सौ सैंतीस के अधिनियम के अंतर्गत। यह मानक भारत सरकार के व्यापार एवं निरीक्षण निदेशालय द्वारा अनुमोदित होता है। एक मार्ग एक पर्यवेक्षण एजेंसी है, मतलब ये सामान जो कृषि सामान है उसका गुणवत्ता देखकर उसको ये चिन्ह देता है, एक मार्क का चिन्ह। ठीक, अगला प्रश्न है, आर्सेनिक द्वारा जल प्रदूषण सर्वाधिक है। सर्वाधिक है उत्तर प्रदेश में, मध्य प्रदेश में, बिहार में, पश्चिम बंगाल में। तो पश्चिम बंगाल में सर्वाधिक है आर्सेनिक द्वारा प्रदूषण। आर्सेनिक एक गंधहीन एवं स्वाद रहित उपधातु है जो पृथ्वी के सतह के नीचे प्रचुर मात्रा में पाया जाता है। यदि जल में आर्सेनिक की मात्रा बढ़ जाए तो इससे कई बीमारियां जैसे त्वचा का फटना, केरोटोइस, त्वचा का कैंसर, फेफड़े एवं मूत्राशय से संबंधित कैंसर हो सकता है। भारत में गंगा एवं ब्रह्मपुत्र नदी के क्षेत्रों के भूजल में आर्सेनिक की सांद्रता अधिक पाई जाती है। आर्सेनिक से सर्वाधिक जल प्रदूषण पश्चिम बंगाल में है। इसके साथ ही बिहार और उत्तर प्रदेश और झारखंड उसके बाद आता है, तो सर्वाधिक पश्चिम बंगाल में है। अगला प्रश्न है, वन्यजीव सुरक्षा अधिनियम पारित किया गया था उन्नीस सौ साठ में, उन्नीस सौ पैंसठ में, उन्नीस सौ बहत्तर में, उन्नीस सौ पचहत्तर में। उन्नीस सौ बहत्तर में पास किया गया था।
भारत सरकार द्वारा वन्य जीवों के अवैध शिकार को रोकने हेतु एवं पेड़ पौधों के संरक्षण हेतु उन्नीस सौ बहत्तर में यह नियम पारित किया गया था। यह अधिनियम जम्मू कश्मीर को छोड़कर भारत के सभी राज्यों में लागू था, लेकिन अब जम्मू कश्मीर में भी ये लागू हो चुका है। जम्मू कश्मीर का अपना अलग वन्यजीव अधिनियम था, लेकिन अब वही अधिनियम है वहाँ भी जो भारत के शेष हिस्सों में है। अगला प्रश्न है, दूध से दही बनने की प्रक्रिया को क्या कहते हैं? ये प्रश्न बहुत ही बार पूछा जा चुका है। इसका राइट आंसर क्या है? इसका राइट आंसर है ऑप्शन थ्री, किण्वन। दूध से दही बनने की प्रक्रिया को किण्वन कहते हैं। किण्वन एक जैव रासायनिक क्रिया है जिसमें जटिल कार्बनिक यौगिक सूक्ष्म जीवों की सहायता से सरल कार्बनिक यौगिक में विघटित हो जाते हैं। दूध से दही बनना एक रासायनिक अभिक्रिया है। लेक्टोबैसिलस जीवाणु के कारण दूध से दही बनता है। लेक्टोबैसिलस, ये भी याद रखना है। किस देश के संविधान से मौलिक कर्तव्यों को लिया गया है? ये पर्यावरण के प्रश्न हैं जिसमें सामान्य ज्ञान के प्रश्न भी आते हैं। पर्यावरण मतलब सिर्फ पेड़ पौधा, जल, वायु, भूमि नहीं होता। CG TET और CTET में पर्यावरण सेक्शन में सामान्य ज्ञान के प्रश्न भी होते हैं। तो इसका राइट आंसर क्या होगा? ऑप्शन यूएसएसआर, सोवियत संघ उस समय का, जो अब विघटित हो चुका है उन्नीस सौ बयानवे से। तो भारतीय संविधान में मौलिक कर्तव्य का यूएसएसआर सोवियत संघ से लिया गया है। सरदार स्वर्ण सिंह समिति के सुझाव पर बयालीसवें संविधान संशोधन उन्नीस सौ छिहत्तर के द्वारा इसे भारतीय संविधान में जोड़ा गया था, जिसकी संख्या दस है। यह भाग चार आ में वर्णित है। अनुच्छेद इक्यावन आ का संबंध मौलिक कर्तव्य से है। ठीक, इतनी चीजें इसमें याद रखना है। ध्रुव तारा कहा जाता है तारे को, उत्तरी तारे को, दक्षिणी तारे को, पूर्वी तारे को, पश्चिमी। तो बहुत आसान है। उत्तरी तारे को ध्रुव तारा कहा जाता है, उत्तर दिशा में ही होता है। ध्रुव तारा को पोल स्टार या नॉर्थ स्टार भी कहा जाता है। यह सदैव रात्रि में उत्तर दिशा की ओर स्थित होता है। भारत में प्रोजेक्ट टाइगर प्रारंभ किया गया था उन्नीस सौ बहत्तर में, उन्नीस सौ तिहत्तर में, उन्नीस सौ इक्यासी में, उन्नीस सौ पचासी में। तो उन्नीस सौ तिहत्तर में प्रोजेक्ट टाइगर प्रारंभ किया गया था। बाघों की घटती संख्या को देखते हुए एवं इसके संरक्षण हेतु भारत सरकार द्वारा 9 अप्रैल 1973 को प्रोजेक्ट टाइगर की शुरुआत की गई। आरंभ में केवल इसके अंतर्गत 9 बाघ अभ्यारण्य सम्मिलित थे और वर्तमान में 32 सम्मिलित हैं।
फलों की घाटी अवस्थित है, या फलों की घाटी, ये फलों नहीं फूलों हैं, ठीक है, फूलों, ये फूलों की घाटी है, फूलों की घाटी अवस्थित है जम्मू कश्मीर में, हिमाचल प्रदेश में, सिक्किम में, उत्तराखंड में। तो फूलों की घाटी जो है ये क्या है? फूलों की घाटी, फूलों की घाटी है ये, फूलों की घाटी, फूलों की घाटी जो है वो अवस्थित है उत्तराखंड में। फूलों की घाटी एक राष्ट्रीय पार्क है जो उत्तराखंड के पश्चिमी हिमालयी क्षेत्र में स्थित है। यूनेस्को ने इसे विश्व धरोहर स्थल के रूप में घोषित किया है। फूलों की घाटी को सर्वप्रथम इस घाटी का पता ब्रिटिश पर्वतारोही फ्रैंक एस स्मिथ एवं आर एल होल्डसवर्थ ने लगाया था। यहाँ 500 से अधिक फूलों की प्रजाति पाई जाती है, इसलिए इसको फूलों की घाटी कहा जाता है। उत्तराखंड में अवस्थित है। एक वयस्क मानव में कुल अस्थियों की संख्या कितनी होती है? 305, 275, 206, 175। अस्थियों की बात की गई है तो 206 इसका सही आंसर है। मानव अस्थि शरीर का आंतरिक भाग होता है। जन्म के समय बच्चों का शरीर 270 हड्डियों से मिलकर बना होता है, कहीं कहीं 300 भी लिखा रहता है, लेकिन वयस्क अवस्था में कुछ हड्डियों के आपस में जुड़ने के कारण इसकी संख्या स्थायी रूप से 206 हो जाती है। तो जन्म के समय 270 से 300 के बीच होता है, बाद में जुड़ जाते हैं कुछ हड्डियां, इसलिए वयस्क अवस्था में 206 हो जाती हैं अस्थियां। अगला प्रश्न, ग्रीन पीस इंटरनेशनल का मुख्यालय अवस्थित है न्यूयॉर्क में, सिडनी में, ये तीसरा ऑप्शन जो है वो है एम्स्टर्डम और चौथा है नागासाकी। सही आंसर है इसका एम्स्टर्डम। ग्रीन पीस इंटरनेशनल पर्यावरण चेतना या जागरूकता से संबंधित एक विश्वव्यापी आंदोलन है। यह एक गैर सरकारी संगठन है। इसकी स्थापना 1971 में इरविंग स्टो डोरोथी द्वारा कनाडा के वैंकूवर में हुई थी। इसका मुख्यालय नीदरलैंड के एम्स्टर्डम में है। कब हुई थी स्थापना? 1971 में। कहाँ पे अवस्थित है मुख्यालय? एम्स्टर्डम में। ऑप्शन थ्री एम्स्टर्डम, नीदरलैंड का मुख्य, नीदरलैंड में ये एक शहर है एम्स्टर्डम। प्रकाश संश्लेषण के प्रकाशीय चरण के दौरान खाली स्थान ऑक्सीकरण एवं खाली स्थान का अपचयन होता है। जल N A D P, N A D P H two, C O two, C O two जल, C O two, N A D P H two. Right answer है इसका ऑप्शन वन, जल का ऑक्सीकरण एवं एन ए डी पी का अपचयन होता है।
प्रकाश संश्लेषण एक रासायनिक अभिक्रिया है जिसके द्वारा पौधे अपना भोजन बनाते हैं। पौधे भोजन बनाने के लिए सूर्य से प्रकाश, वायुमंडल से CO2, पृथ्वी से खनिज लवण प्राप्त करते हैं। इस अभिक्रिया में जल एवं ऑक्सीजन मुक्त होती है। प्रकाश संश्लेषण के प्रकाशीय चरण के दौरान जल का ऑक्सीकरण एवं NADP का अपचयन होता है। एलपीजी के संदर्भ में क्या सत्य नहीं है? सत्य क्या नहीं है? यह एक स्वच्छ ईंधन है, यह उच्च उष्मीय मान का है, यह नैलो ज्वाला से जलने वाला है, यह मो यह मीथेन उत्सर्जन करने वाला है। तो इसका सही आंसर जो है वो है ऑप्शन वन, यह एक स्वच्छ ईंधन है। सत्य नहीं पूछा है तो वन जो है वो सही आंसर है। एलपीजी एक द्रव पेट्रोलियम गैस है जो प्रोपेन एवं ब्यूटेन का मिश्रण है। यह कार्बन डाइऑक्साइड के उत्सर्जन को कम करती है। यह स्वच्छ ईंधन का एक रूप है। ठीक है, स्वच्छ ईंधन का एक रूप है। तो सत्य है ये, यह एक स्वच्छ ईंधन का एक रूप है। ठीक है, सत्य नहीं है वो नहीं बताना है, जो सत्य है उसको बताना था। तो ऑप्शन वन इसका सही आंसर है। ऑप्शन वन जो है सही आंसर है। ठीक है, सत्य है। ठीक है दोस्तों, द ओरिजिन ऑफ स्पीसीज, प्रजातियों की उत्पत्ति एक रचना है। किसकी? अरस्तु की, चार्ल्स डार्विन की, मेंडेल की, रॉबर्ट हुक की। तो इसका राइट आंसर है चार्ल्स डार्विन की। चार्ल्स डार्विन एक ब्रिटिश प्रकृतिवादी, भूविज्ञान एवं जीव विज्ञानी थे। डार्विन का मानना था कि प्रकृति अपना क्रमिक विकास करती है। 24 नवंबर अठारह सौ उनसठ को चार्ल्स डार्विन ने अपनी पुस्तक प्रजातियों की उत्पत्ति को प्रकाशित किया था। बहुत फेमस है और कई बार पूछा गया है। मकर रेखा है तेईस सही एक बटे दो नॉर्थ, बाईस सही एक बटे दो नॉर्थ, तेईस सही एक बटे दो साउथ, बाईस सही एक बटे दो साउथ साउथ। तो इसका सही आंसर क्या है? ऑप्शन थ्री, तेईस नहीं एक बटा दो साउथ। मकर रेखा दक्षिणी गोलार्ध में भूमध्य रेखा के समानांतर तेईस सही एक बटा दो डिग्री साउथ ग्लोब पर पश्चिम से पूर्व की ओर खींची गई एक काल्पनिक रेखा है। मकर रेखा पृथ्वी की दक्षिणतम अक्षांश रेखा है जिस पर सूर्य दोपहर के समय लंबवत चमकता है। अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय का मुख्यालय अवस्थित है जेनेवा में, हेग में, न्यूयॉर्क में, पेरिस में। तो इसमें अभी हाल फिलहाल में बहुत इसका आया था न्यूज़ में पाकिस्तान को लेकर। तो इसका राइट जो आंसर है वो है हेग में। अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय संयुक्त राष्ट्र संघ की प्रधान न्यायिक संस्था है, जिसकी स्थापना वर्ष 1945 में जब द्वितीय विश्व युद्ध समाप्त हुआ, संयुक्त राष्ट्र संघ के घोषणा पत्र के द्वारा की गई थी। इसका मुख्यालय नीदरलैंड के हेग में, नीदरलैंड में एम्स्टर्डम भी है, नीदरलैंड में हेग भी है। नीदरलैंड के एम्स्टर्डम में क्या है? ग्रीन पीस इंटरनेशनल पर्यावरण संबंधी उसका संगठन, और नीदरलैंड के हेग में है अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय। वर्ष 1946 में इसने अपना कार्य करना प्रारंभ किया। इसमें सामान्य सभा द्वारा 15 न्यायाधीश चुने जाते हैं। इनका कार्यकाल 9 वर्ष का होता है। संविधान सभा ने राष्ट्रीय गान को कब अपनाया? राष्ट्रीय गान क्या है? जन गण मन। इसे अपनाया गया था 24 जनवरी 1950 को। यह बंगाली में गुरुदेव रविंद्रनाथ टैगोर ने लिखा था। इसे सर्वप्रथम 1911 को कलकत्ता अधिवेशन में गाया गया था। राष्ट्रगान की अवधि बावन सेकंड है। पुष्कर मेला कहाँ आयोजित किया जाता है? जयपुर, उदयपुर, जोधपुर, अजमेर। कहाँ इसको किया जाता है? तो सीधा सीधा इसका आंसर जो है वो क्या हो जाएगा? इसका जो आंसर जो है वो हो जाएगा ऑप्शन फोर, अजमेर। कहाँ? अजमेर। निम्नलिखित पराबैंगनी किरणों में से कौन सा अधिक हानिकारक है? U V A, U V B, U V C, इनमें से कोई नहीं। तो जो सबसे अधिक हानिकारक है वो है यू वी ए। पराबैंगनी किरणें भी कई प्रकार की होती हैं, जैसे कोरोना वायरस भी कई प्रकार का होता है, और जो उसमें कोड में कुछ लिखा रहता है सी ओ कुछ करके, वो वाला कोरोना वायरस अभी फिलहाल फैला हुआ है जो बहुत ही जानलेवा है। तो उसी प्रकार पराबैंगनी किरणें भी कई प्रकार की होती हैं, तो यू वी ए जो है सबसे अधिक हानिकारक है। निम्नलिखित में से कौन सा जैवमंडल का अजैविक घटक नहीं है? तो ध्यान देना है कि यहाँ पे नहीं पूछा गया है, ठीक। तो इसका जो सही आंसर है वो है कवक। प्रोटीन है, मृदा है, फास्फोरस है, जो अजैविक घटक है। कवक है वो नहीं है अजैविक घटक, वो जैविक घटक है। कवक एक प्रकार का पौधा है जो अपना भोजन मृत कार्बनिक पदार्थों से प्राप्त करता है। यह जीवों का विशाल समुदाय है जो वनस्पति जगत में वर्गीकृत किया जाता है। यह पर्णहरिम रहित होता है। कवक जैवमंडल का अजैविक घटक नहीं है, यह एक परजीवी पौधा है। ठीक, क्या है? परजीवी पौधा है। तो राइट आंसर कवक हो गया। गिर शेर परियोजना अवस्थित है गुजरात में, महाराष्ट्र में, उत्तर प्रदेश में, मध्य प्रदेश में। तो ये कहाँ अवस्थित है? ये है गुजरात में। गुजरात के जूनागढ़ में गिर शेर परियोजना भारत सरकार द्वारा वर्ष 1972 में स्थापित की गई थी। यह वन्यजीव अभ्यारण्य शेरों के लिए प्रसिद्ध है। प्रत्येक वर्ष बहुत बड़ी संख्या में पशु यहाँ भोजन की तलाश में आता है। तो कहाँ है गिर शेर परियोजना अभ्यारण्य? गुजरात में। डब्ल्यू डब्ल्यू एफ से आशय क्या है?
डब्ल्यू डब्ल्यू एफ से आशय क्या है? World wildlife fund. World wildlife fund W W F विश्व का सबसे बड़ा संरक्षण संगठन है, जो 29 अप्रैल 1961 को अस्तित्व में आया। यह पर्यावरण संरक्षण अनुसंधान से संबंधित कार्य करता है। इसका मुख्यालय कहाँ है? स्विट्जरलैंड के ग्लैंड शहर में। कहाँ? स्विट्जरलैंड के ग्लैंड शहर में है वर्ल्ड वाइल्ड लाइफ फंड का मुख्यालय। अगला प्रश्न, गंगा नदी निकलती है तो ये निकलती है गंगोत्री ग्लेशियर से। कहाँ से? गंगोत्री ग्लेशियर से। गंगा नदी भारत की सबसे लंबी नदी 2525 किलोमीटर है, जो उत्तराखंड स्थित गंगोत्री ग्लेशियर हिमनद से निकलती है। इसे भारत की पवित्र नदी कहा जाता है। मीठे जल में पाए जाने वाली दुर्लभ डॉल्फिन यहाँ पाई जाती है, जिसे भारत का विश्व, भारत का राष्ट्रीय जलीय जीव घोषित किया गया है। जब यह नदी निकलती है तो इसे भागीरथी नदी के नाम से जाना जाता है। भागीरथी एवं अलकनंदा की संयुक्त धारा गंगा कहलाती है। मुख्य रूप से इसका बहाव क्षेत्र उत्तराखंड, उत्तर प्रदेश, बिहार, झारखंड एवं पश्चिम बंगाल है। भारत में निम्नलिखित में से कौन सी एजेंसी मुख्य रूप से प्रदूषण मापने से संबंधित है? ऑप्शन थ्री, केंद्रीय जल आयोग, इन चारों में से। ठीक है, सॉरी, इसका आंसर जो है, इसका जो आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन टू, केंद्रीय प्रदूषण नियंत्रण बोर्ड। बाकी जो तीन है वो नहीं है भारत के। केंद्रीय प्रदूषण नियंत्रण बोर्ड जो है वो प्रदूषण को मापने से संबंधित है। चलिए आगे चलते हैं। कोटोपेक्सी एक जागृत ज्वालामुखी है जो अवस्थित है। कोटोपेक्सी क्या है? सक्रिय ज्वालामुखी है जो एंडीज पर्वत पर स्थित है। ऑप्शन थ्री, ठीक, एंडीज पर्वत पर स्थित है कोटोपेक्सी ज्वालामुखी, सक्रिय ज्वालामुखी है। यह दक्षिण अमेरिका के इक्वाडोर में स्थित है। यह विश्व के सबसे ऊंचे ज्वालामुखी में से एक है। कोटोपेक्सी इंडीज में है, ठीक है, अमेरिका के इंडीज पर्वत पर। तिब्बत की सांगपो नदी भारत में किस नाम से जानी जाती है? तिब्बत की सांगपो नदी भारत में किस नाम से जानी जाती है? सही आंसर है ऑप्शन थ्री, ब्रह्मपुत्र नदी के नाम से। ठीक है, ब्रह्मपुत्र नदी के नाम से जानी जाती है। घास भूमि क्षेत्र के परितंत्र की खाद्य श्रृंखला में सबसे उच्च स्तर के उपभोक्ता होते हैं। शाकाहारी, मांसाहारी, जीवाणु, मांसाहारी एवं शाकाहारी सबसे उच्च स्तर के। तो मांसाहारी जो हैं वो हैं सबसे उच्च स्तर के उपभोक्ता घास भूमि क्षेत्र के परितंत्र में।
वायुमंडल का प्रमुख स्तर जो पृथ्वी तल के सबसे नज़दीक है, मतलब पृथ्वी तल के सबसे नज़दीक वाला वायुमंडल का स्तर कौन सा है? तो इसका सो सही आंसर है वो है ऑप्शन टू, क्षोभ मंडल। क्षोभ मंडल वायुमंडल के सबसे निचली परत है या नज़दीक वाली परत है। यह मंडल जैवमंडलीय पारिस्थितिकी के लिए सर्वाधिक महत्वपूर्ण है, क्योंकि मौसम संबंधी सभी घटनाएं इसी परत या इसी मंडल में होती हैं। प्रत्येक 165 मीटर की ऊंचाई पर 1 डिग्री सेल्सियस तापमान की कमी होती है। ध्रुवों पर इसकी ऊंचाई 8 से 10 किलोमीटर तथा विषुवत रेखा पर 18 से 20 किलोमीटर होती है। संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद में कितने स्थायी सदस्य हैं? कितने स्थायी सदस्य हैं? 5। संयुक्त राष्ट्र संघ की सुरक्षा परिषद में स्थायी देशों की संख्या 5 है, जो कि हैं अमेरिका, रूस, फ्रांस, ब्रिटेन एवं चीन। संयुक्त राष्ट्र संघ की स्थापना 24 अक्टूबर 1945 को हुई थी। ठीक, 24 अक्टूबर 1945 को। कहाँ है? यूएस में। अगला प्रश्न है, सरिस्का राष्ट्रीय उद्यान अवस्थित है। ये अवस्थित है राजस्थान में। सरिस्का राष्ट्रीय उद्यान एवं बाघ रिजर्व राजस्थान के अलवर जिले में स्थित है। यह अभ्यारण्य बंदर की आबादी, रीसस बंदर एक होता है, इसकी आबादी के लिए प्रसिद्ध है। इसे टाइगर रिजर्व का दर्जा 1955 में दिया गया था। कहाँ अवस्थित है? राजस्थान में। पारिस्थितिकी तंत्र में ऊर्जा का मुख्य स्रोत क्या है? एटीपी, सूर्यप्रकाश, डीएनए, आरएनए। तो सूर्य पारिस्थितिकी तंत्र में ऊर्जा का सबसे प्रमुख स्रोत है, प्रमुख उत्पादक। जैसे पौधे, शैवाल एवं साइनोबैक्टीरिया ऊर्जा के रूप में सूर्य के प्रकाश का उपयोग करते हैं तथा कार्बन डाइऑक्साइड तथा जल से कार्बनिक पदार्थ बनाते हैं। इस प्रकार से पर्यावरण का यह वीडियो यहीं समाप्त होता है। इस वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कर दीजिए, कमेंट सेक्शन में डाउट हो तो पूछ लीजिए और कुछ ना कुछ कमेंट जरूर कीजिए। इस तरह से वीडियो आते रहेंगे, आप लोग शेयर करें, लाइक करें, इससे प्रोत्साहन मिलता है। और CGTET और CTET की तैयारी इस तरह से आप कर सकते हैं घर बैठे, फ़ायदा ज़रूर मिलेगा। CGTET CTET में इस तरह के प्रश्न पूछे जाते हैं। ऑलरेडी वीडियो अपलोडेड है, उसे भी देखें और उससे अपना, आ, अपना ज्ञान बढ़ाएं, फ़ायदा लें। धन्यवाद, जय हिंद।